आपके लिए लेकर आई हो एक चोट असे सप्राइज ये रीटिंग होने वाली है आपके person की current feelings आपको लेके क्या है वो इस वक्त आपके बारे में क्या सोच रहे है साथ ही हम उनकी energies भी check करेंगे and messages जो messages जो दिल की बात उन्होंने अभी तक आपसे कहीं नहीं है या वो कहने में घबराते हैं या जिजबते हैं तो वो भी हम आपको करने वाले हैं आज की reading में जी हां messages from your person and साथ ही उनके initials ओके गाइस यह है जैसे के आप देख पा रहे हैं हमारे तीन piles first pile is this green colored ball second pile है यह red color का star and third pile is this golden colored gift अगर आप इसको gift लेना चाहें आप इसको gift ले सकते हैं या golden colored candy मैं इसको as a gift ही बोलूँगी तो golden color gift okay guys so अपने eyes close कर लीजे video pause कर लीजे and जो भी pile आपको resonate कर है या आपकी intuition के ही उसको select करनी चाहेगा okay guys so pile 1 मैं एक बड़ी दुबारा repeat कर देती हूं है हमारी pile 1 green colored ball pile 2 is this red colored star and pile 3 is this golden colored gift okay guys so let's start with pile number 1 जो कि है ये green colored ball इसको मैं इधर रख देती हूं आइए देखते हैं कि आपकी person आपके बारे में क्या feel कर रहे है presently cards हमारे पास आओ रहे हैं and let's see pile number 1 आपका पहला card है the harafant six of cups the hanged man in reverse मुझे ये action लेते बे नजर आ रहे हैं the lovers three of wands definitely action लेने का सुच रहे हैं आपके person ten of wands in reverse ace of cups five of wands and seven of wands bottom of the deck guys हमारा है the empress so uh चलिए बात कहते हैं आपके person आपके बारे में क्या सुच रहे है presently पहले तुम्हें ये बता दू कि आपका जैसा भी connection है भले ही वो twin flame soulmate या कार्मिक connection ना हो बट ये ऐसा connection है ये एक तरीके का divine है भगवान नहीं चाहा था ये भगवान की ही मर्जी से हो रहा है जो भी हो रहा है आपके connection में एक बहुत ही मतलब एक समझ लीजी भगवान ही चाहते थे कि आप इनसे मिले आगे क्या होगा वो अभी नहीं बता सकते बट definitely भगवान जी चाहते थे कि वो आपसे मिले and presently अगर मैं बात करूँ आपके person की current feelings आपको लेके तो उनको लगता है कि आप बहुत ही एक पहले emperors की बात करती है वो सोचते हैं आप बहुत ही nurturing, बहुत ही caring लड़की है एक family oriented kind of a family material है marriage material kind of a person है साथ ही वो ये सोचते हैं कि आपके पास बहुत सारे offers हैं आपको मैं कहूं कमी नहीं है offers की आप ऐसे इंसान है कि आपको तो कोई भी पसंद कर लेगा वो ये सोचते हैं पहले वो इस रिष्टे की तरफ कोई action नहीं लेना चाहते थे बट आप वो action लेना चाहते हैं आपके person इस रिष्टे की तरफ lovers हमें ये बता रहा है कि definitely 50-60% में मैं कहूंगी twin flame soulmate connection है आपका and three of wands हमें ये बता रहा है कि जैसे कि मैं आपको बोला action लेने का सोच रहे हैं तो planning, plotting करते हूंगी आपके person उनकी थोड़ी ऐसी nature होगी वो काफी logical में को लग रहे हैं काफी practical और logical पहले वो अपनी family के burden से भी परिशान थे family burden in the sense responsibility कि finances को कैसे manage करना है and if they want you कि अगर वो चाते हैं कि आपको अपनी life में लाएं तो उस इसाब से इनको कैसे अपने life में progress करनी है कुछ cases में मिल को लग रहा है कि वो definitely बापस आने वाले हैं और आपको offer love offer दे रहे है and यहां पर मैं बता दूँ जो लोग communication में नहीं है या मैं कहूं कोई किसी type का distance है physical distance में को जादा लग रहा है कोई different country, state या city में रहते होंगे and five of wands मैं को यह बता रहा है कि पहले जो वो डर था उनके मन में वो यह था कि society क्या कहेगी, family क्या कहेगी but अब seven of wands मुझे यह बता रहा है कि definitely planning, plotting, proper strategy बनाके वो आपको approach करने वाले है and मेहनत कर रहे हैं इस रिष्टे की तरफ और आगे बढ़ना चाते हैं इस रिष्टे में आपके साथ future देख रहे हैं वो and मेहनत भी उसी हसाब से कर रहे हैं and आएए देखते हैं हमारे romance angels क्या कहते हैं आपके इस connection के पारे में क्या रहते हैं माल्मोकादिय उनिवस है रहे रहे हैं आपका तेला काद है true love this is the romance of a lifetime जैसे कि मैंने आपको बोला angels आपको बोल रहे हैं this is the romance of a lifetime religious factors definitely जैसे मैंने बोला कि कोई community or society क्या कहेगी आपके बीच में कोई religious difference हो सकता है caste difference हो सकता है जिसकी वज़े से वो दूर भागे हों आपसे passion allow your heart and soul to sing with joy definitely there is a passion in this relationship बहुत जादा प्यार है I can sense deep feelings है बट वो express नहीं की गई है unrequited love there is not enough attraction or chemistry to keep this relationship going ये कुछ 10% लोगों के लिए 10 नी क्या मैं बोलूनी 25% लोगों के लिए message है कि आप लोगों के relationship में equal give and take नहीं हुआ and angels आपको कह रहे हैं कि आप move on कर दीजिए आईए देखते हैं और क्या messages हैं जो angels आपको देना चाहते हैं पाइल नमबर वन काफी messages आ गए हैं आप लोगों के पर आईए देखते हैं आपका पहला message क्या आया है पाइल नमबर वन आपका पहला message है I still remember the good times that we shared वो ये कहना चाह रहे हैं कि वो आज भी याद करते हैं definitely कोई physical distance है या आपका communication नहीं हो रहा है वो आज भी आपके साथ बतायवे वक्त को याद करते हैं wait for me आपके लिए बोला जा रहा है कि please मेरा इंतजार करो this is not yet over मेरा इंतजार करो and this is not yet over अभी सब खतम नहीं हुआ है तुम से ही I don't know why but song आगया आपके लिए जबके messages था तुम से ही is a song from जब वी मेट तुम से ही दिन होता है सुल में ये शाम आती है definitely आपके हो सकता है कि ये song आप उनके साथ एक memory हो इस song की या वो song ये वाला आपको dedicate करना चाहते है ये मौसम की बारिश again the song for you I don't know why but मुझे ऐसा लगते कि music बहुत सुनते है या music lover है the way you look at me turns me on अब मैं आपको इसको हिंदी में तो नहीं बताऊंगी आपको भी समझनार है वो जैसे ही आपको देखते है he feels a lot of passion for you you are my sweet heart this is so adorable I want you back वो आपको वापस पाने की कोशिश कर रहे है अपनी life में give me some more time so कुछ के लिए ये message हो सकता है कि उनके lover उनको कह रहे हैं कि उनको थोड़ा वक्त और दें next card है let's run away together आपको बोल रहे हैं कि चलो मिलके भाग जाए guys ये मत कीजेगा please I know your worth now definitely ये ये हैं जिनों ने भी आपको इगनोर करा था laugh पहले वो आपको वापस पाना चाते हैं वो जानते हैं उनको आपकी वर्थ बता लग गई है वो लम है वो लम है वो लम है definitely जैसे कि आपका false card आए था I still remember the good times तो ये एक song है वो लम है वो बाती कोई न जाने This is the song Must Magan again Your person is a music lover या वो आपसे music के थूँ communicate कर रहे है Do Dil Mil रहे हैं This is the song from Pardesh movie I have written so many messages but I delete them तो आपके person आपके लिए messages लिखते हैं और उन्हें delete कर देते हैं आईए देखते हैं कि क्या initials हैं आपके person के Guys ये ज़रूरी नहीं है ये आपसे resonate करें ये initials बट अगर आपसे resonate करते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है अच्छी में मैंसेजस थोड़े साइट रख देती हूं So R हो सकता है आपके नाम में या आपके person के नाम में आता हो initial में या surname में T या जहां वो रहते हों जैसे कि मैंने बोला physical connection नहीं है अभी आप लगों में physical distance है h, n, e, n again, l, f, s, p, e, i, e, again, v, i, and l okay guys so ये थी pile number one की reading अगर आपको पसंद आई हो तो like, share, subscribe करना ना भूले and merry, many merry christmas guys lots of love to you may santa give you many more surprises bye bye hey guys so जन्हों ने भी ये star को choose करा था आई ये देखते हैं आपके person की current feelings क्या हैं आपको लेके कार्ट हमारे पास आ गए हैं so pile number two आपका first card है Arafant 10 of pentacles in reverse 9 of wands in reverse 8 of cups in reverse I don't know why I said reverse queen of cups ace of cups and bottom of the deck we have night of cups so guys अगर मैं बात करूँ आपके person की current feeling की so पहले तो आपको बता दू काफी blessed connection है आपका blessed मैं इसलिए नहीं बोलूगे कि blessed in the sense की बगवान चाहते थे कि आप लोग मिले and जो भी अभी आपके साथ आपके relationship में हो रहा है separation मेरको यहाँ पे feel हो रही है so जो भी separation phase से आप गुजर रहे हो यह भी एक तरीके से आपका लिखा वाथा जो हो रहा है 10 of pentacles in reverse मुझे यह बता रहा है कि आपके person ने कुछ cases में मेरको लग रहा है around 35% लोगो को यहाँ पे उनके person ने ghost करा है ghost का मतलब कोई clarity नहीं दी and बिना clarity दिये चले गए बताया कुछ नहीं and then they went तो वो लग रहा है आपको चीज़े clear नहीं है and कुछ cases में बताया ही नहीं and वो बताने की वज़ा उनको सही नहीं लगी क्योंकि उनको लगा कि financial problem है आपके person को जिसकी वज़ा से उन्होंने आपको कोई clarity नहीं दी financially काफी weak है वो पहले तो वो दूर दूर से इस connection को निहार रहे थे बट मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लग रहा है कि वो सोच रहे है action का बात नहीं बोलूँगी मैं यहां पे अभी but action की बात तो नहीं बोलूँगी apart from 20% people 20% लोगों के लिए definitely उनके person action लेते वे मिरको नजर आ रहे है rest 80% में आपके person सोच रहे है कि action क्या लिया जाए क्योंकि उनकी state कुछ ऐसी है कि थोड़ा बहुत positive होते है and then एकदम से negative हो जाते है थोड़ी से positivity लाते है अपने अंदर and then दुबारा U-turn माल लेते हैं negative हो जाते है queen of cups यह आप है जो उनका इंतजार कर रही है काफी time से and the relationship मिरको नया नहीं लग रा fresh नहीं लग रा यह पुराना relationship है around 8 months okay and from 8 months to more than a year पुराना है okay guys एक साल से लेकर आज मही में पुराना relationship है आपका इस इंसान के साथ night of cups in reverse हमें यही बता रहा है कि अभी आप action please उमीद मत करिए कि वो आपकी तरफ कोई action लेंगे okay but कुछ केसे में जैसे कि मैंने बोला 20% में आपके पॉर्सन के क्या messages है आप लोगों के लिए file number 2 क्या message वो आपको देना चाहते हैं जो बाद उनोंने आपसे कही नहीं है या कहना चाहते हैं बट अभी वो सही वक्त का इंतजार कर लें आपका पहला message है file number 2 we need to talk वो आपसे बात करना चाहते है बिलकुल मैंने जैसे बोला बात नहीं हो रही है separation है तेरी ओर song आपके लिए dedicated है तेरी ओर, तेरी ओर is the song from Singus King I wish I had told you how much you mean to me तो किसी के लिए ये message है कि वो आपको बोल रही है कि काश उनोंने आपको बताया होता कि आप उनके लिए कितना माहिने रखते हैं मैं यहाँ हूँ यहाँ song from Veer Zara I just want you to remain happy वो आपको खुश देखना चाते है आपका next message है You feel like home to me जैसे कि मैंने आपको बोला कि वो आपको घोस्ट करके भागे आपको clarity नहीं दी बट अंदर ही अंदर आपको ये कहना चाह रहे है कि आप से मिलके उनको घर वाली feeling आती है ऐसा नहीं लगता कोई अंजान है या कोई बाहर का नया इंसान है अब का next card है कुछ तो है तुझ से राबदा या आप सा दाओ है अफ्ट आप से पूछ नहीं का आप उनको आज भी मिस करती है या करते हैं I have looked you up on your social media to know what you are up to तो definitely आपके person आपको चुप चुप के stop करते हैं आपके social media accounts को check करते हैं यह पता करने के लिए कि आप लोग क्या कर रहे हैं आए देखते हैं Guys यह ज़रूरी नहीं है सारे ही messages आप लोगों से resonate हो तो जो आप से resonate होता है आप वो लीजिये and जो नहीं resonate होता उनकों leave कर दिजिये Okay guys So आएए देखते हैं आपके person के initials आपके initials and हो सकता है कि वो letters आपके full name में कहीं पर भी आते हो surname या first name में या फिर ऐसी place जहाँ पर आपके person याँ रहते हो So आपका पहला letter आया है U U again N N से निलेश नितेश R राजीर राजेश I I से इशिका T तरुन O O से guys जिसका भी नाम होगा में को जरूर बताएगा W Vaseen नाम हो सकता है R again So guys ये थी आप लोगों की reading अगर आपसे resonate करीगो तो मुझे comment section में जरूर बताएगा I love to see your comments and like, share और subscribe करना ना भूले मेरा ये channel में आउंगी और नहीं reading के साथ and साथ ही guys Merry Christmas May Santa bless you with lots and lots of love and surprises God bless you Bye-bye Hey guys तो जिन्हों ने भी ये gift को चूज करा है जो कि मैं को लग रहा है 90% लोगों ने ये ही चूज किया होगा आईए देखते हैं आपके person आपके बारे में क्या सोच रहे है Presently Currently क्या सूच रहे है आईए देखते हैं Pile No.3 जिन्हों ने भी चूज करा है उनके person उनके बारे में क्या सोच रहे है पहला का जिए हमारा The Hermit in reverse Five of Swords The Devil in reverse Six of Swords Nine of Pentacles in reverse Eight of Cups Eight of Swords in reverse Knight of Cups in reverse Harophant Guys, आज हमारी तीनों Piles में Harophant आया है And cards में well shuffled करके रखती हूं And bottom of the deck हमारा है Eight of Wands So, आएए बात करते हैं आपके partner की present energy Guys, पहले तो आपके partner बहुत ही socialize करना बंद कर दिया था किसी से बात करना नहीं पसंद कर रहे थे Hermit energy में चले गए थे लेकिन अब जैसी हमारा Hermit in reverse आया है वो ये कह रहा है कि आप वो दीरे थीरे open up हो रहे है के लिए fight करने को त्यार हो अब कुछ भी हो जाए आपके person लोगों के influence में आ गए थे आपके connection में किसी ने आपके person को भड़काया था जिसकी वज़स से ये सब कुछ हुआ अब वो आपके साथ peace चाहते हैं आपके शांती चाहते हैं और आपकी तरफ बढ़ रही है तो अगर किसी type का communication नहीं हो रहा था तो मैं ये देख रही हूँ कि आपके person ही initiate करेंगे आपको call या message करके बात करेंगे चीज़े clear out करेंगे 9 of pentacles in reverse हमें ये बदा रहा है कि आपके person को financial problem है and presently वो थोड़ा negative state में सोच रही है achieve उन्होंने काफी कुछ करा है लेकिन उसको ignore करके वो negative stage पे जाके सोच रही है 8 of swords in reverse ये बता रहा है कि पहले वो उन्होंने अपने आसपास एक bubble create करके रखावा था अपने guards को अब कियावा था ताकि कोई उनकी life में interfere ना करे या जो वो चाहते हैं उनके हिसाब से हो कोई और किसी की advice भी नहीं लेना चाहते थे हो but in reverse आके 8 of swords चोख है हमारा card reverse में आया है मैं ये guarantee के साथ कह सकते हूं आपके person इस bubble से इस comfort zone से बहार आके they are ready to take advice and वो जो गलत सोच रहे थे आपके बारे में आपके इस connection के बारे में वो upside down हो गया है वो गलत सोच रहे थे तो आप वो positive सोचने लगे है night of cups in reverse ये बता रहा है कि guys अगर आप एकदम से उमीद कर रहे हैं कि वो आपको proposal दे तो ऐसा तो नहीं होने माला ये आपको बता दो लेकिन आपकी तरफ एक कदम एक step जरूर बढ़ाया जाएगा और वो step अगर आपका communication नहीं हो रहा था तो वो communication होगा and अगर आपका मैं कहूं बातचीत नहीं हो रही थी तो बातचीत होगी and चीजे जो clear out नहीं हो रही थी काफी धुनला धुनला समझ नहीं आ रहा था misunderstanding थी तो misunderstanding clear out होगी हरो फैंथ डेफिनेटली एक blessed connection है बट मुझे यहाँ पे बहुत ज्यादा energy feel हो रही है twin flame soulmate connection की इसलिए because we have 8 and 8 तो डेफिनेटली आप लोगों को 8-8 जरूर दिखता होगा या 69 जरूर दिखता होगा 6 and 9 दिखता होगा और 8-8 डबल एट आपको या ट्रिपल एट आपको बहुत दिखता होगा तो guys अगर आपको यह दिखता है तो to inflame soulmate connection है आपका आप चाहें तो detailed reading अपनी पर्सनल करवा सकते हैं मुझे Instagram पेज पे message कर दीचिए दिवाइन फॉर्चुन 709 रूपए ओके यह तो आपके पॉर्सन की current feeling है आइए बात करते हैं Romance Angels आपको क्या कहना चाहती है आपके पॉर्सन और आपके इस relationship के बारे में काफी messages आ गए है Pile No.3 के लिए Pile No.3 Romance Angels message आपके लिए है You deserve love You are lovable Romance Angels आपको कह रहे हैं कि आप प्यार को deserve करते हैं Attraction आपके और आपके पॉर्सन के बीच में बहुत ज़्यादा attraction होगी जैसे कि मैंने बुलो twin flame soulmate connection है तो आप बहुत ज़्यादा अंदर से connected feel करते हो रहे अपने इस person के साथ Free yourself It's time to take back control of your life आपने definitely जैसे कि मैंने बुला यह signs होते हैं twin flame soulmate connection के कुछ ही है यहाँ पे But definitely आपको बोला जा रहा है कि जो आप अपने आपको रोब के बैठे हैं आपनी life आपको Separation Time apart from your partner is on the horizon जिन लोगों का separation नहीं हुआ है तो वो separation होने वाला है Express your love तो यह message है Angels आपको देना चाहरे हैं कि आप अपना love express करें So guys एक चीज मैं आपको बता दू जरूरी नहीं है सारी चीज़े आपसे resonate करें कुछ चीज़े जो resonate करी है वो आप अपने उपर लीज़े जो नहीं करनी leave it Next is getting to know each other Definitely आप लोगों को बात करने की जरूरत है Misunderstandings को clear करने की जरूरत है Angels भी हमें यहीं बोल रहे हैं एक दूसरे से बात कीज़े Get to know each other एक दूसरे की sight सुनिये Next card है playfulness Playfulness हमें यह बताया है थोड़ा सा flirt करिये एक दूसरे से थोड़ा light environment करिये light मैं कहूं एक situation ले आई है अपने relationship आपके partner आपके partner आपको क्या messages देना चाहते है वो भी हम देखेंगे जो उन्होंने आपसे कही नहीं बाते या फिर कहना चाहते हैं बट वो एक सही मौके का इंतजार कर गए हमारे पास काफी सारे आपके messages आगे है Pile No.3 के Pile No.3 आपका पहला message है It's a song तो क्या पता आपकी सौंग के साथ memory हो या फिर आप ये सुनते हो नकी याद में या वो सुनते हो आपकी याद में Must Magan This is from two states Give me some more time तो आपकी परसन आपसे थोड़ा वक्त और मांग रहे हैं Past life connection definitely जैसे कि मैंने बोले twin flame soulmate connection हो सकता है आपका इना सोना इना सोना इना सोना This is again a song from okay janu जो आपके परसन आपको गाईस अगर ये सौंग हो सकता है इन सौंग में आपके लिए कोई message भी होगा I am waiting for the miracle to happen तो आपके person wait करें है कि कोई magic हो जाए आपके relationship में और जो भी misunderstandings से सब clear out हो जाए definitely कुछ misunderstandings तो है arguments होएं आपके A fresh start वो आपके person आपसे एक fresh start मांग रहे है आपके साथ तेरी मेरी प्रेम कहानी है मुश्किल this is from bodyguard movie तो कुछ लोगों के लिए ये song एक तरीके का message ला रहा है उनके लिए तेरी और sing is king का एक song है आपके person है तो music बहुत सुनते हैं guys wait for me तो ये message है I don't know किस के लिए but आपके person आपको कह रहे हैं कि मेरे लिए रूपो इंतजार करो मेरा I am feeling the consequences of the choices that I made तो आपके person ये ही बोल रहे हैं जैसे कि मैंने आपको बोला कि ghost करके भागे होंगे तो आपको ये ही बोल रहे हैं आपके person इस message के थूप कि उन्होंने पहले जो choices करी वो गलत करी और उसी का ही परिणाम है जो वो बुगत रहे हैं I just want you to remain happy आपके person आपको खुश देखना चाहते हैं You are my light in this darkness वो आपको एक रोशनी की तरह देखते हैं उनके अंधेरे पर ही जिंदगी में You feel like home to me आपके person आपको एक family member की तरह ही देखते हैं कोई नया इंसान नहीं देखते हैं एक family की तरह ही आपको treat भी करते हैं Do you miss me? आपके person आपसे पूश रहे हैं कि क्या आप उनको miss करती है Okay guys so देखते हैं आपके person और आपके name के initials इसमें है या नहीं जरूरी नहीं हो बट देखते हैं And guys देखेंगे जो भी letters हो सकता है क्या आपके में को कुछ लोगों का ऐसा लग रहा है दिस्टेंस है emotional or physical कोई different state या city का तो देखते हैं कि क्या आता है आप लोगों के लिए में भी वह city या state के letters हो इसमें So मारा पहला letter है वी आपके person का नाम वी से start होता हो आपका या आपके surname में या उनके surname में o t t tanya tarun i i ishan g o o again हमारे पास दुबारा o आ गया है Letters I hope आप देख पारे है u e o h v again o again काफी o आया है हमारे यहां पर सब्सक्राइब करना ना भूले मेरा यह चानल मैं आऊंगी और नही रीडिंग्स के साथ till then love you all take care and Merry Christmas May Santa surprise you with many more more surprises okay guys God bless you bye-bye okay you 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 you